और फिर से आप सभी को रेन देखने को मिल रही है IPL Final के मैच में गुजरात और चेन्नई के बीच में। कल रेन की वजह से मैच नहीं हो पाया था, आज रीशेड्यूल किया गया है। पहली इनिंग जब हुई तो बिल्कुल रेन नहीं हुई, 214 रन बने, काफ़ी बड़ा टारगेट चेन्नई को मिला है। अभी क्या है कि चार रन बनाए, तीन बॉल हुई है और फिर से रेन हो चुकी है, हो रही है अभी फ़िलहाल। तो रेन हो सकता है थर्टी मिनट्स भी हो, वन आवर भी हो, वेदर फोरकास्ट किसी का भी एक्यूरेट नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे क्या सिचुएशन है, एम एस धोनी ने टॉस जीत करके बॉलिंग इसीलिए ली थी कि बाद में रेन के चांसेज है। अब जितनी ज़्यादा रेन होगी चेन्नई के फेवर में मैच होगा। अगर पाँच ओवर का गेम होता है और एक भी विकेट नहीं गिरे होते हैं चेन्नई को, चेन्नई के, तो चेन्नई को जीतने के लिए 43 रन चाहिए होंगे पाँच ओवर में। अगर चेन्नई का एक विकेट गिर जाता है तो पाँच ओवर में 48 रन चाहिए होंगे। और अगर चेन्नई का दो विकेट गिर जाता है तो चेन्नई को जीतने के लिए 55 रन चाहिए होंगे। तो आप देख सकते हो इतना बड़ा टारगेट, लेकिन पाँच ओवर में कितना चाहिए? मात्र 43 या 48 या तो 55, बहुत ही कम टारगेट। इसी तरीके से अगर आठ ओवर का होगा, दस ओवर का होगा, तो जितने कम ओवर के मैचेज होंगे वो चेन्नई के फेवर में जाएगा। और इसीलिए एम एस धोनी ने टॉस जीत करके पहले फील्डिंग का फैसला लिया था। तो हम सभी चाहते भी हैं चेन्नई IPL Final को जीते। Let's hope कि चेन्नई की टीम यहाँ पे विन कर जाए। अभी क्या है कि हम लोग नेक्स्ट मैच कवर करेंगे। अब इस मैच की जो बातें हैं वो हमारे हाथ में नहीं है, कंट्रोल में नहीं है, तो अगले मैच में फोकस करते हैं विटेलिटी ब्लास्ट वाले मैच पे। उसमें एक बार फिर से हम अच्छी विनिंग करेंगे जैसे हमने कल की थी। आज हमने विटेलिटी ब्लास्ट का मैच कवर नहीं किया था, जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि आज IPL Final की वजह से हम लोग रात के 11 बजे वाला मैच कवर करेंगे।